Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपकी ज़िंदगी में क्या हैप्पीनेस, क्या अबंडेंस, क्या ब्लेसिंग्स, क्या प्रॉस्पेरिटी, क्या डेवलपमेंट डेफिनेटली होने वाला है। So of course it will be a timeless collective and for all zodiac signs, ठीक है, सारे ज़ोडिएक साइंस के लिए ही है। सो, देख लेते हैं आपके जीवन में क्या खुशियाँ आने वाली है। सो ऑफ कोर्स आप इस रीडिंग को क्लेम करें, ठीक है, कमेंट सेक्शन पे एंड लिखे universe please bless everyone and please make them happy. Okay, तो रीडिंग को लास्ट तक देखना है क्योंकि लास्ट में हम ओरेकल्स कार्ड को यूज करने वाले हैं। Okay, so let's see. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें for the energy exchange and please, uh, do comment in the comment section. तो चलो शुरुआत करते हैं। So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction. ये मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में क्या खुशियाँ आने वाली है। थोड़ा सा समय दे दीजिए, तो हो सकता है आपको लगे कि साउंड नहीं आ रहा है, बट ऐसा नहीं है। Just give me some time and then I can start. Hmm, कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी, अ, दिख रहा है कि ऐसा एक समय आएगा आपकी ज़िंदगी में बहुत ही जल्द, जहाँ पे आपको लगेगा कि नहीं, अपना इज्जत अपना इज्जत होता है, उसके लिए आप किसी के सामने नहीं झुक सकते बहुत देर तक। ठीक है, एक बार अगर झुक सकते हैं, उसमें अगर आपको रिलेशनशिप को ठीक करना है तो सही है, लेकिन बार-बार आपको झुकना नहीं है, ये आपको खुद फील होगा और आप उस रिलेशनशिप से मूव ऑन कर लोगे। ठीक है, और बहुत ही, आ, बेहतरीन एक रिलेशनशिप के ओर आप जा रहे हो। मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। I can see a bottle which is forming over here, but इस बॉटल में अगर ये बॉटल अगर मैं कैंडल वैक्स यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे पानी में, तो यहाँ पे मैं इसको इमेजिन कर सकती हूँ। This is bottle, closed bottle in the ocean, ये जहाँ पे एक मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा, but this is a confidential message, क्योंकि जब तक इसका सील, जब तक आप बॉटल से उसका कॉर्क नहीं निकालोगे तब तक आपको मैसेजेस के बारे में पता नहीं चलेगा। So you need to log in. आप लॉग इन करने से आपको कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पता चल सकता है। मे बी आप अपना मेल जो है, मेल बॉक्स जो है बहुत समय से आप चेक नहीं कर रहे हैं, सो आप चेक कीजिए रेगुलरली, फ्रिक्वेंटली, तब आपके पास ऑलरेडी नोटिफिकेशन आएगा कि ये मेल आया है। हम्म और जब तक आप उस मेल को खोलोगे तब शायद वो आपके कुछ पासवर्ड्स मांगेंगे। मतलब that is your maybe maybe आपके ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, ठीक है, या हेवी अमाउंट ऑफ़ मनी कुछ इस तरह से मुझे दिख रहा है। देखो यहाँ पे भगवान का कितना कृपा है, अल्लाह का कितना कृपा है। यहाँ पे जो आया है ना, इसको बोला जाता है साकी। साकी से जनरली जो निकलता है, वो है डिवाइन नेक्टर, जो मैंने आपको एक कार्ड में दिखाया था, मेरे पास जो कार्ड था। सो, यहाँ पे मुझे दिख रहा है divine blessings hundred percent guarantee divine blessings क्योंकि मेरा कैंडल यहाँ पे था और शेप यहाँ पे बना। ठीक है so I thank you God कि आपने ये ड्रॉपिंग्स दिखा के मेरे व्यूअर्स को ये इंडिकेशन दिया है कि उनके ज़िंदगी में आगे बहुत ब्लेसिंग्स आने वाला है। जहाँ पे डिवाइन नेक्टर मतलब क्या है, अमृत जिस तरह से है, उसी तरह से आपके जो विशेस है, आपके जो ख्वाब है, आपके जो डिज़ायर्स है, चाहे वो मटेरियलिस्टिक हो, चाहे वो पर्सनल हो, चाहे वो करियर रिलेटेड हो, ठीक है, चाहे वो आपके हेल्थ रिलेटेड क्यों ना हो, उसमें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आपको दिखाई देगा। यहाँ पे कर्क राशि है और वृश्चिक राशि है यहाँ पे। मतलब मुझे इतना खुशी हो रहा है, मैं आपको क्या बताऊँ, जहाँ पे मैंने यहाँ पे साकी को देखा और मेरा जैसे दिल भर आया कि यूनिवर्स ने आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर इंडिकेशन दिया है कि आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। I am really I am really surprise I am really thankful to God I am really thankful to भगवान I am really thankful to Allah कि यहाँ पे जो उन्होंने एक सिग्नल दिया है और आपको बार बार रिपीटेड बोला जा रहा है कि you should not take any type of stress या एंजाइटी लेवल आपके बढ़ने नहीं चाहिए। वाओ हम्म। यहाँ पे बहुत सारे लेटर्स मुझे दिख रहे हैं, मैं बाद में बाद में बता देती हूँ कौन सा कौन सा लेटर्स यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। I do find कि आपका ट्रैवल उस जगह पे होने वाला है जहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा सा हायर है, ठीक है? शायद आपकी पोस्टिंग वहाँ पे होगा या ट्रांसफ़र वहाँ पे होगा और बहुत ज़्यादा नेगेटिव जोन से, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव एटमॉस्फेयर से, नेगेटिव वातावरण से, एकदम नकारात्मक वातावरण से निकल कर, ठीक है, आप उस जगह पे पहुँचेंगे जहाँ पे आपको होना चाहिए। क्योंकि अभी तक मैं देख पा रही हूँ बहुत सारे लोग उस जगह पे हो जहाँ पे आपको होना ही नहीं चाहिए। आपको और बेटर जॉब, और बेटर प्रॉस्पेरिटी, ठीक है, और बेटर प्रमोशंस, सैलरी आप डिज़र्व करते हैं।
आप जितना आप जितना हार्ड वर्क करते हैं ना, कुछ स्टूडेंट्स के लिए मैं बोलना चाहती हूँ, उतना ही आपका रिजल्ट नहीं आता है। तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है विथ गॉड्स ग्रेस, ठीक है, अगर आप इस रीडिंग को क्लेम करते हैं, अगर आप इस रीडिंग को मानते हैं, तो definitely yes it will be done. मुझे दिख रहा है आफ्टर द थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर जब प्लेसमेंट एजेंसीज आएंगे तो यहाँ पे सिलेक्शन मोरलेस आप ही का होगा, बिकॉज सी यहाँ पे जब मैंने आपको बताया, यहाँ पे आप क्लियरली अगर इस चीज़ को जूम करके देखें तो यहाँ पे मुझे इन्फिनिटी साइन ही दिखाई दे रहा है। Okay, all the signs are positive, all the signs are positive. Hmm L Z U Y V H and K are important initials. 8 is important. 8, 17, 26 is very important. हम्म, मुझे दिख रहा है कि आपको बार बार इन्फिनिटी साइन तो दिखाई देगा या एट नंबर दिखाई देगा ही देगा आपको। हम्म, ओके, सैटर्न होता है द प्लैनेट ऑफ कर्मा, ठीक है। सो आपके जो कार्मिक फल है, जैसे आपने अच्छे कर्म किया है सो उसका अच्छा रिजल्ट तो आपको मिलेगा ही। हमेशा हम सोच ही लेते हैं कि नहीं हमने ज़रूर बुरा कर्म किया है तो हमें बुरा ही रिजल्ट मिलेगा। नो, अगर हमने अच्छा कर्म किया है सो हमारा जो अकाउंट मेंटेन होता है यूनिवर्स में, जैसे बोला जाता है कि हर एक चीज़ का अकाउंट मेंटेन होता है, क्रेडिट और डेबिट का, उसी तरह से यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि अच्छे फल आपको मिलेगा। हम्म I do find now butterfly wings forming. यहाँ पे देखो बटरफ्लाई आ रहा है फिर से। सो, जो भी इस रीडिंग को देख रहे होंगे that will be extremely lucky and within few days they will get some good news. चाहे वो छोटा ही सही क्यों ना हो, लेकिन वो मिलेगा उनको गुड न्यूज़। अगर आपके मन में अभी भी क्वेश्चंस हैं कुछ चीज़ों को लेकर, स्पेसिफिकली अगर आप पॉजिटिव सोच रहे हैं तो आंसर है यस, ठीक है। अगर आप किसी के इंटीग्रिटी के बारे में, मतलब उसके ऑनेस्टी के बारे में पूछ रहे हैं, ठीक है, तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि अगर आपको शक हो रहा है कि बार बार कि वो इंसान आपके लिए गलत है, वो आपके इंसान वो आपके लिए गलत है, तो इंसान हाँ वो आपके लिए गलत ही है।
हम्म। यहाँ पे मुझे एक्सट्रीमली डेकोरेशन दिखाई दे रहा है। जैसे यहाँ पे रंगोली जैसे बना हुआ है, रंगोली का जो डिज़ाइंस बने हुए होते हैं उसी तरह से मुझे यहाँ पे डिज़ाइंस बनते हुए दिखाई दे रहा है। और जैसे बोला जाता है कि हमारा जो है, ठीक है, आ, कुछ फेट है जो होना ही है, बट डेस्टिनी हम खुद यहाँ पे क्रिएट करते हैं। सो यहाँ पे बहुत ही अच्छा अवसर आपको मिलेगा जहाँ पे आपको सिर्फ किसी का भी इंतज़ार नहीं करना चाहिए, आपको सिर्फ उड़ना है, आपको सिर्फ छलांग लगाना है and definitely you are getting the desired result. आपको पीछे मुड़ के बिल्कुल नहीं देखना है क्योंकि पीछे आपके लिए कुछ नहीं है। In the past there is nothing for you, I am telling you. अगर आप पास्ट में जाओगे तो आपकी इज्जत के ऊपर इफेक्ट आएगा। अपना इज्जत नहीं सोचना, अपनी सोल का ज़रूर सोचना सब लोग। आपको बार बार रिफ्यूज़ किया जा रहा है, चाहे वो जॉब में हो, चाहे वो रिलेशनशिप में हो स्पेसिफिकली, चाहे वो कितना ग्लैमरस भी दिखे, ठीक है, आपको लग सकता है कि नहीं वो सही था, ये सही था, मैं ही गलत थी, लेकिन आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है। ऐसा हमारे शास्त्र में माना जाता है, किसी भी शास्त्र में माना जाता है कि पीछे मुड़कर देखना ही नहीं होता है क्योंकि वो शुभ नहीं होता है। आप घर से निकल रहे होते हैं, पीछे से कोई बुलाता है तो भी आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना होता है। तो यहाँ पे तो ये आपकी सोल जर्नी है, ठीक है, आप पीछे मुड़ के क्यों देखोगे। यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि कुछ हैंगिंग आपके दीवार पे है, maybe this is a feng shui और समथिंग। हो सकता है आपने ड्रीम कैचर लगाया हो या लगाने की ज़रूरत है, या कुछ ऐसे फेंगशुई एलिमेंट आप अपने घर में ज़रूर लगाएँ, ओके। या वो that is called evil eye, ठीक है, वो वाला जो है इविल आई रिमूवर, वो भी आप लगा सकते हैं। Because I I feel that कुछ लोग, ठीक है, आपसे काफ़ी जेलस है, काफ़ी आपके पीछे स्कीम करते हैं, शुगर कोटेड वर्ड्स बोलते हैं, लेकिन आपके भला नहीं सोचते। वो आपके घर में आ जाएंगे खाना खाने के लिए, पार्टी मनाने के लिए, लेकिन जब भी आपको मदद करना होगा तब तो वो नहीं कर पाएंगे आपको, और करेंगे भी नहीं। ओके, एक न्यू लव रिलेशनशिप मुझे दिखाई दे रहा है। It's extremely new love relationship जो आपकी खुद की जिम्मेदारी लेगा, मैं आपको बोल रही हूँ। यहाँ पे इलेवन इलेवन दिखाई दे रहा है। ओके, Okay, Aries important हो सकता है। आपके पापा को या आपके पार्टनर को प्रमोशंस मिल सकते हैं, ठीक है, आपके पार्टनर को या आपके पापा को, मतलब आपके खानदान में बहुत ज़्यादा इस तरह का संभावना है कि कोई मेल मेंबर को, अगर आप उतना एज में नहीं है, अगर आप नौकरी भी नहीं कर रहे हैं या अगर आप बिजनेस भी नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपके पापा को या आपके पार्टनर को maybe, okay, they are getting good promotions like. थोड़ा सा हम ओरेकल कार्ड से देख लेते हैं, हमें और भी क्लियर हो जाएगा। So let me see from the oracle cards. So what's there, what's coming as happiness, proper burial for freedom, sacrifice to Osiris, lord of the death. यहाँ पे देखो डेथ मतलब ही क्या है, इट्स अ स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन। यहाँ पे है फायर साइन, यहाँ पे वाटर साइन। कुछ लोग हो सकते हैं, एंड आई डू फाइंड कि प्रॉपर बरियल फॉर फ्रीडम, जहाँ पे दफन हो गया है, ठीक है, जहाँ पे आज़ादी आपका दफन हो जाता है, ठीक है, वहाँ पे ही हो जाता है ट्रांसफॉर्मेशन। क्योंकि कोई भी इंसान, चाहे कोई भी रूह, वो बिल्कुल, ठीक है, बंधन में नहीं रहना चाहते, तो कहीं ना कहीं पे शुरुआत तो होना ही है आपके जीवन में, ठीक है। सो कोई अगर आपके साथ इस तरह के पेश कर, पेश होते जा रहे हैं, डोमिनेटिंग, वेरी रूड, ठीक है, and very much you can say is that suffocating relationship, जहाँ पे दम घुटता है आपका, वहाँ से आपका आज़ादी निश्चित है। Temple of Carnelian, entering the fierce belly of Sekhmet. यहाँ पे क्या है ना, आपकी एनर्जी लेवल, आपकी बोल्डनेस काफ़ी बढ़ रहा है और कभी-कभी आपको लग सकता है it's better to focus on career and then आपके सामने जो भी पर्सन आएँगे वो इक्वली स्ट्रांग होंगे आपकी तरह। सोल रिट्रीवल, देखो deep soul healing with the goddess, भगवान की कृपा से चाहे किसी, but I do find female goddess यहाँ पे, उनके कृपा से, हीलिंग से आप बहुत ही ज़्यादा, आपकी जो आत्मा है, ठीक है, और आज मैं आत्मा के बारे में ही बोल रही थी, तो वो सब कुछ जैसे शुद्ध, जैसे बोला जाता है ना कि अग्नि से शुद्ध हो जाता है सब कुछ, उसी तरह से आपकी आत्मा शुद्ध होने की और ज़रूरत है। You need to detoxify your soul also at the same time. यहाँ पे देखो past life present power, past में जो भी होता है सोल रिकॉर्ड करते हैं और वही इसी जन्म में भी रिफ्लेक्ट होता है। किसी का आर्टिस्टिक बिहेवियर, किसी का मैनेजरियल बिहेवियर, कोई बहुत स्मार्ट है, कोई बहुत मैच्योर्ड है, वो पूर्व जन्म का भी कुछ इम्प्रेशन इस जन्म में भी सोल कैरी करते हैं और आपके पास भी वही टैलेंट है। सो वाई नॉट, आप क्यों नहीं शो कर रहे हैं लोगों को? आप क्यों किसी के ऊपर डिपेंड हो रहे हैं? Now it's a time to move forward in your life. अभी समय है कि आप आगे जाए और कुछ करें अपनी ज़िंदगी के लिए। क्यों नहीं? जब है पिछले जन्म का यहाँ पे इम्प्रेशन, तो वाई नॉट? ठीक है, so this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness.